पिछले पांच वर्षों में महाराष्ट्र की राजनीति में अप्रत्याशील उथल-पुथल हुई है। राज्य की जनता ने एक के बाद एक कई सियासी झटके देखे, लेकिन क्या जनता इन झटकों को पचा पाई? ये आने वाले हफ्तों में साफ हो जाएगा। दरअसल मंगलवार को चुनावों की घोषणा के साथ राज्य में छह प्रमुख राजनीतिक दलों की परीक्षा 16 अक्टूबर से शुरू होगी। महाराष्ट्र में दो सौ जो है 288 सीटों पर विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और 2019 से 2024 तक पांच साल का कार्यकाल महाराष्ट्र की राजनीति में अप्रत्याशील घटनाओं का दौर रहा है, ये कहा जा सकता है। साथ ही सवाल ये भी है कि आखिर बीते पांच वर्षों में महाराष्ट्र में सियासी तस्वीर कैसे बदल गई है, आने वाले चुनावी राजनीति और मतदाताओं के लिए मुख्य रूप से क्या बदलाव लेकर आ रहे हैं ये चुनाव, डिकोड कर जानेंगे इन्हीं सवालों का जवाब। दरअसल पहला सवाल तो यही है कि अब किस पार्टी के कितने विधायक हैं। इससे पहले तो इस बार चुनावों में दो नई पार्टियां नजर आएगी। दरअसल ये दोनों नई पार्टियां पिछली बार चुनाव लड़ चुकी है। पार्टियों में अलग होकर ये पार्टी बनी है। पिछले पांच वर्षों की राजनीतिक घटनाओं की वजह से इन पार्टियों का गठन हुआ है। महाराष्ट्र विधानसभा में शिवसेना शिंदे गुट के पास 40 विधायक है, बीजेपी के पास 103 विधायक और साथ ही एनसीपी के अजीत पवार गुट के पास 40 विधायक है। दूसरी ओर महाविकास अघाड़ी में एनसीपी के शरद पवार गुट के पास 13 विधायक है। साथ ही शिवसेना के उद्धव ठाकरे गुट के साथ 15 विधायक और कांग्रेस के 43 विधायक है। राज्यपाल के आदेश पर 29 जून 2022 को ही उद्धव ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था और इसके बाद ही भाजपा को शिवसेना शिंदे के तौर पर नया साझेदार मिल गया। ऐसे में भाजपा ने फडणवीस के मुख्यमंत्री पद की कुर्बानी देकर 30 जून 2022 को मुख्यमंत्री पद की शपथ उन्हें दिला दी और फडणवीस को उप मुख्यमंत्री बना दिया गया। इसके बाद से ही ढाई साल शिंदे की सरकार ने, शिंदे की सरकार में वो मुखिया रहे और भाजपा ने उन्हें मुख्यमंत्री बनाकर अपनी सरकार को स्थिर कर दिया। शिंदे ने क्यों की थी ये बगावत, ये जान लेते हैं, ग्राफिक्स पर नजर डालिए। राजनीतिक विशेषज्ञों के अनुसार भाजपा ने अब भाजपा से अलग होने के बाद शिवसेना विधायक दल की बैठक में शिंदे मुख्यमंत्री पद की दौड़ से सबसे आगे थे, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी की आपत्ति के बाद उद्धव यहां पर खुद मुख्यमंत्री बन गए और इसी सीट ने शिंदे को बागी बना दिया।
राजनीतिक विशेषज्ञों के अनुसार भाजपा ने भाजपा से अलग होने के बाद शिवसेना विधायक दल की बैठक में शिंदे मुख्यमंत्री पद की दौड़ में सबसे आगे थे, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी के आपत्ति के बाद उद्धव खुद मुख्यमंत्री बन गए। इसी सीट से शिंदे को बाकी इसी सीट ने बनाया था और इसीलिए यहाँ से जो है पूरी राजनीति आगे शुरू हुई। चलिए शुरू से शुरू करते हैं, शुरू से जान लेते हैं। 2019 से बात करेंगे। 2019 का विधानसभा चुनाव शिवसेना और बीजेपी के गठबंधन से मिलकर लड़ा गया था। दूसरी ओर कांग्रेस और एनसीपी गठबंधन ने भी साथ मिलाकर चुनाव यहां पर लड़ा। बीजेपी और शिवसेना के गठबंधन को बहुमत तो मिल गया, लेकिन मुख्यमंत्री पद को लेकर गठबंधन टूट गया था और इसके बाद लगातार कुछ दिनों तक महाराष्ट्र में राजनीतिक प्रयोग लगातार शुरू किए गए और इन्हीं दिनों में एक है 23 नवंबर 2019 का दिन। उस दिन सुबह सुबह बीजेपी ने अजीत पवार के साथ मिलकर सरकार बनाने की कोशिश की और 23 नवंबर 2019 की सुबह देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार राजभवन पहुंचे। उन्होंने क्रमशः मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। हालांकि अगले कुछ घंटों में ही ये स्पष्ट हो गया कि यहां पर प्रयोग विफल हो गया है, क्योंकि एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार और पार्टी विधायकों ने बाद में ये स्पष्ट किया कि वे बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे और इसके बाद शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के साथ आए और साथ ही महाविकास अघाड़ी का गठन किया गया और इन दिनों में ही एक न्यूनतम साझा कार्यक्रम बनाया गया। 28 नवंबर 2019 को शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और इसके बाद करीब ढाई साल तक राज्य में महाविकास अघाड़ी की सरकार रही। और इस बीच मार्च 2020 से 2022 की अगर बात करें, 2020 और 2022 तक पूरी दुनिया में कोरोना संकट रहा, ये सभी जानते हैं। और उस समय तत्कालीन ठाकरे सरकार के प्रशासनिक कौशल की जो है परीक्षा हुई थी और साथ ही कोविड की लहर कम हुई और एक बार फिर से महाराष्ट्र में तीसरा राजनीतिक प्रयोग किया गया। 20 जून 2022 को एकनाथ शिंदे, जो कि महाविकास अघाड़ी में शहरी विकास मंत्री थे, कुछ शिवसेना विधायकों के साथ गायब हो गए और सीधे सूरत के लिए रवाना हो गए। जाहिर तौर पर शिवसेना के 40 विधायकों और लगभग 10 निर्दलीय विधायकों ने एकनाथ शिंदे का समर्थन किया था और इसी बीच तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। 30 जून 2022 को राज्य में फिर से शिवसेना और बीजेपी के गठबंधन सरकार बनी और एकनाथ शिंदे ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, जैसा कि हमने पहले भी बताया। और इस तारीख तक राज्य में तीन सरकारें बन चुकी है, लेकिन सियासी सतर्क यही नहीं रुका, बल्कि इसके बाद भी शिवसेना ने बागी गुट की पार्टी के चुनाव चिन्ह पर दाव ठोक दिया। चुनाव आयोग ने एकनाथ शिंदे की शिवसेना को पार्टी का नाम दिया और चुनाव चिन्ह दे दिया। दूसरी ओर विधायकों की अयोग्यता का मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट विधानसभा अध्यक्ष और फिर सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, लेकिन ये सियासी खेल यही नहीं रुका। 2 जुलाई 2023 को एनसीपी नेता और शरद पवार के भतीजे अजीत पवार पार्टी के 9 सदस्यों के साथ राजभवन पहुंचे और गठबंधन सरकार में उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली।